Hello friends, welcome to CodeMeta channel. Previous video में हमने बात करी थी Style component की। हमारी एप्लीकेशन जो चल रही थी वो है एक्सपेंस ट्रैकर, जिस पे ऊपर हमने Style component के थ्रू हमने यहाँ पे ट्रांजिशंस को ऐड किया था। नाउ इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि किस तरीके से हम css modules का यूज़ कर सकते हैं जो कि बेटर देन है Style component के और अदर सी नॉर्मल css के। ऐसा क्यों? क्योंकि जो Style component होती है, अगर हम हमारे फॉर्म डॉट जे एस में जाएं, जहाँ पे हमने हमारे कोड को कमेंट किया है Style component के कोड को और नॉर्मल css में कर दिए, जैसे थी हमारी जैसी चीज़ थी, ठीक है। ये हमारा लिखा हुआ था कोड लास्ट टाइम, जिसमें हमने Style component का यूज़ करके एक कंपोनेंट बनाए थे खुद के कस्टम कंपोनेंट, और उनको यूज़ किया था। इसको हमने कमेंट कर दिया। इससे क्या होता था कि जो हमारी जो एक तो पहली चीज़ तो हमारे कोड जो फाइल है वो लेंदी होती थी, प्लस क्या होता था कि इसमें हमें ये पता नहीं चलता था कि कौन सी Style है, और जे एस एक्स भी हमारी साफ़ सुथरी नहीं दिखती थी। हमें जे एस एक्स को क्लीन रखना होता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया हमने, हमारा जो Style component था उसका कोड कमेंट कर दिया हमने। ये इसीलिए किया पहले ताकि हमारी जो वीडियो है वो प्रॉपर बने और छोटी रहे, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाती, क्योंकि हम ये इस वीडियो के अंदर बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। इस कंपोनेंट को हम हटा देते हैं, इसका कोई यूज़ नहीं है यहाँ पे अभी, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम कि हम Style मॉड जो हमारा मॉड्यूल्स डॉट सी एस एस उसका यूज़ क्यों है। मॉड्यूल डॉट सी एस एस से हम कोई भी डायनेमिक css को अप्लाई कर सकते हैं, प्लस ये कर सकते हैं कि अगर हमारे पास मल्टीपल फॉर्म्स हों सपोज करो, और उसके लिए हमें अलग-अलग css का यूज़ करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, एक स्पेसिफिक css को वहाँ से ये निकाल सकते हैं। अदरवाइज़ क्या होगा, फ्रंट एंड के ऊपर हमारे पास पूरी css में लिखा हुआ कोड इंप्लीमेंट होगा। सपोज करो फॉर्म डॉट सी एस एस पे हमारा बहुत सारा कोड है, और अगर हमें उसमें से सिर्फ स्पेसिफिक चीज़ें निकालनी हैं तो क्या करना पड़ेगा, हम form dot module dot C S S का यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे हमारा जो कोड है, जो ऑप्टिमाइज्ड कोड आएगा हमारे पास, ठीक है, ऑप्टिमाइज होके आएगा। अब मॉड्यूल फॉर डॉट सी एस एस के लिए हमें करना क्या होता है, हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो जो फॉर्म डॉट सी एस एस होती है इसको रीनेम करना होता है। जो हमारी css फाइल है उसको रीनेम करेंगे या नई फाइल भी बना सकते हैं। इसको लिखते हैं फॉर्म कैपिटल में एफ होता है, ठीक है, जैसे कि हम कंपोनेंट का नेम देते हैं form dot module dot C S S, इसको लिखते हैं form dot module dot C S S, ठीक है। इस तरीके से इसका नाम दे देते हैं हम, ठीक।
Something is happened, it is not change. Okay, maybe first we have to comment out this, क्योंकि React के नए नए फीचर्स डेली आते हैं, अपडेट होते हैं, तो हम लेटेस्ट वर्जन में काम कर रहे हैं। ठीक है, अब क्या करते हैं, अब इसे वापस से रीनेम करते हैं हम form dot module dot C S S. Okay, now it's working. Okay, अब हम क्या करते हैं, फॉर्म डॉट css में जाते हैं और क्या करते हैं, इस इंपोर्ट में हमको एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। कैसे, फॉर्म css from from यहाँ पे आए। अब यहाँ पे कौन सी css है, कैपिटल एफ वाली है, form dot module dot C S S है यहाँ पे, form dot T form dot module dot C S S है। ओके, स्मॉल में है ये सब। अब क्या करते हैं, हम हमारे फ्रंट एंड पे चलते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें चेंज हुई है हमारे पास। हमारा जो फॉर्म है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। ठीक है, क्या हो गया, सारी चीज़ें गायब हो गई। अब क्या करते हैं, हम हमारे कोड में आते हैं, यहाँ पे हमारा जो ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है css का, इसको हम कॉपी करके रख लेते हैं। अब क्या करते हैं कि हमारे फॉर्म में जितनी भी चीज़ें हैं इसको चेंज करते हैं। ये आईडी थी, ये हमारे पास क्लास, इस क्लास को हम बाद में चेंज करेंगे। सबसे पहले हम नॉर्मल क्लास बटन वाली को चेंज करके देखते हैं। तो कैसे चेंज होगी ये बटन वाली css, कैसे अप्लाई होगी हमारी बी टी एन है जो, क्या करेंगे, इसका ब्रैकेट लेंगे। ठीक है, डायनेमिक कोड के लिए हमें फर्स्ट ब्रैकेट लेना होता है। css अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें इसको लगाना पड़ेगा। ये क्या चीज़ थी हमने जो बताई थी, बैकटिक्स। ओके, इसके बाद हमें पर डॉलर का साइन लगाना पड़ेगा और एक कोड और लगाना पड़ेगा। ठीक है, अगर हमें सपोज करो मल्टीपल क्लासेस यूज़ करनी है तो हम इस तरीके से एक और डॉलर का साइन लगा के यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, तो हमें इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ये हम पहले भी बात कर चुके हैं हमारी इनलाइन css में भी और यहाँ भी आपको दिखा रहे हैं। ठीक है, डायनेमिक कोड में भी हमने इसकी बात प्रीवियस चैप्टर्स में की हुई है। ठीक, अब चलते हैं हम आगे हमारे काम। क्या करते हैं, जो हमने ऑब्जेक्ट कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट करते हैं। ठीक है, डॉलर के अंदर डॉट ऑपरेटर लगाते हैं और बी टी एन लिख देते हैं। ठीक है, ये हमारी css है, इसको सेव करते हैं। नाउ अब देखते हैं कि हमारे फॉर्म में क्या चेंज हुआ है। चलते हैं हमारे फॉर्म में।
ओके, हमने तो फॉर्म ही शो कर रखा था, सॉरी, मैं आपको कोड वापस दिखा देता हूँ एक बार। तो ये चेंज हो गया, ठीक है। कोड कैसे चेंज हुआ मैं आपको दिखा देता हूँ। फॉर्म डॉट जे एस में आए हम, हमने क्या बोला था कि हम क्या करते हैं, फॉर्म css में फ्रॉम इसको मॉड्यूल को ले लेते हैं। इसका नाम हमने क्या किया था, form dot module dot C S S कर देते हैं यहाँ पे, और इसमें ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। अब इस ऑब्जेक्ट का यूज़ क्या करते हैं हम, इस तरीके से ब्रैकेट लगाते हैं, इसमें बैकटिक्स लगाया, एम परसेंट जो ब्रैकेट होता है वो, यहाँ पे हमने लगाया डॉलर का साइन, ब्रैकेट, और इसमें ऑब्जेक्ट लिखा फॉर्म डॉट बी टी एन, जो हमें क्लास यहाँ पे लिखी थी मॉड्यूल के अंदर। डॉट बी टी एन कहाँ है, ये वाली। इस तरीके से अगर डॉट बी टी एन है यहाँ पे कोई क्लास, तो हम उसको इस तरीके से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही हम इसको सेव करते हैं तो ये हमारी प्रोसेस चल जाती है। सपोज करो कि हमें और भी क्लास चाहिए तो हम फिर यहाँ पे डॉलर लगाते हैं और यहाँ पे इस तरीके से अपनी नई क्लास भी लिख सकते हैं और भी, ठीक है। अभी हमें एक ही क्लास चाहिए तो हमने ये लिख दिया, ठीक। सेव किया तो हमारे पास बटन की css अब आ गई थी। अब अगर हम बात करते हैं कि हमें फॉर्म डैश कंट्रोल इसका यूज़ करना है, ठीक है, इसके ऊपर css लगानी, तो वो कैसे लगाएंगे हम, यहाँ पे जाएंगे, ब्रैकेट हटाया, ये वाला ब्रैकेट लगाया, ठीक है। क्या होना चाहिए था, बैकटिक्स होने चाहिए थे यहाँ पे। सबसे पहले हमारे पास बैकटिक्स लगाए, एक बार ब्रैकेट और लगाया हमने, एक बार ब्रैकेट और लगाया, और इधर भी हमने ब्रैकेट लगाया, इसमें हमने क्या लिखा, परसेंट का साइन। अब यहाँ पे हम इसको इस तरीके से फॉर्म डॉट करके ये लिख सकते हैं, ठीक है। अगर इसको सेव करते हैं तो एरर आ गई, ठीक है। ये एरर क्यों आई, इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे अब हम, क्योंकि हमने जो सीखा वो यही था कि हम क्लास के ऑब्जेक्ट का नेम लिखते हैं जो हमने बनाई हुई थी, कंपोनेंट के ऑब्जेक्ट का नेम, डॉट लगा के आगे हम क्लास का नेम लिख देते हैं। तो इस तरीके की जिसमें अगर स्पेस ये हाइफन होता है, जो क्लास होती है या अंडरस्कोर होता है, उस क्लास को हम किस तरीके से लिखते हैं, उसको लिखने का एक डिफरेंट तरीका है। उसको कैसे लिखते हैं, उसको डॉट से यूज़ नहीं करते, उसको लिखते हैं हम ब्रैकेट से। जैसे कि हम नॉर्मल हमारे एरे ऑब्जेक्ट को यहाँ पे कॉल, अ, हम कॉल करते थे ना, उस तरीके से। तो इसमें हम इस तरीके से इसको कॉल कर देते हैं, दो ब्रैकेट लगाए और इसको कोट्स में डाल दिया, ठीक। नाउ अब सेव करते हैं और देखते हैं क्या होता है फ्रंट एंड के ऊपर। ये हमारी css को कॉल करेगा कि नहीं करेगा।
यस, इसने हमारा कॉल कर लिया css को, ठीक है। अब चलते हैं और अदर चीज़ों को भी सेट करते हैं, ठीक है। पॉज करते हैं एक मिनट के लिए और अदर चीज़ों को भी सेट करते हैं। नाउ अब अगर हमारे अपडेटेड कोड को देखें हम, तो हमने क्या किया, यहाँ पे भी हमने क्लास लिख दी फॉर्म कंट्रोल वाली और दूसरी भी चेंज कर दी। यहाँ पे हमने क्या किया, जो हमारी इनवैलिड कंडीशन थी उसके अकॉर्डिंग क्लास बनाई है। कैसे कि अगर हमारी एक इनवैलिड कंडीशन है या नहीं है तो क्या होगा, इस तरीके से होगा। अगर कोड इनवैलिड नहीं है तब तो हमारी मतलब वैलिड नहीं है तो हमारी ये वाली क्लास आएगी इस वैलिड वाली, कि वो वैलिड है या नहीं उसकी क्लास अप्लाई हो जाएगी। और अगर क्या होता है कि ये सॉरी ये गलती कर दी यहाँ पे, हम्म, अगर मान लो को वैलिड हो जाता है तो वो ये क्लास रिमूव वाली लग जाएगी, ठीक है, जो नॉर्मल वाली क्लास होगी, ठीक। ऐसे ही हमने क्या चेक करा है इसके साथ एक और चीज़ कि अगर वो इनवैलिड नहीं है तो हमारी बॉर्डर भी क्लास लगेगी, ठीक। चलिए देखते हैं हम हमारे फ्रंट एंड पे क्या चेंजेस हुए थे। हम चलते हैं ब्राउज़र पे, तो हमने क्या देखा कि ये देखो ये हमारी क्लास लग गई, बॉर्डर लग गई और ये हमारे ट्रांजिशन लग गया। इस तरीके से हमारी सारी चीज़ें सेट हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है कि हमारे पास वही css वही JS आएगी जो हम चाहेंगे। अगर हम इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट करके देखें तो यहाँ डायनेमिक क्लासेस बनेंगी, नॉट स्टैटिक। देखो ये चीज़ें आ गई, इस तरीके से ये डायनेमिक क्लासेस बननी शुरू हो गई, ठीक है। कैसे, अब देखो यहाँ पे क्या हो गया, ये क्लास आ गई, ये अनडिफाइंड आ रही है फॉर्म कंट्रोल वाली। एक बार देख लेते हैं ऐसा क्यों हुआ, फॉर्म कंट्रोल हमारी अनडिफाइंड क्यों हो गई यहाँ पे। नाउ अब आप देखोगे तो हमारी फॉर्म कंट्रोल क्या हो गई, बिल्कुल परफेक्ट हो गई क्लास, और यहाँ पे डायनेमिक आ रही है, ठीक है। इशू क्या था यहाँ पे कि जो हमारी css थी फॉर्म डैश कंट्रोल की, वो form dot C S form dot module dot C S S में ऐड ही नहीं की थी। अगर हम हमारे कोड की बात करें, कोड में अगर हम यहाँ पे आए फॉर्म डॉट जे एस में हमारी form module dot C S S, form dot module dot C S S में हम, तो यहाँ पे क्या किया था हमने, ये वाली क्लास ही ऐड नहीं की थी, इसीलिए वो अनडिफाइंड आ रहा था। होप दोस्तों आपको समझ आया होगा किस तरीके से मॉड्यूल css काम करती है और कितनी डिफरेंट है ये नॉर्मल css से एंड स्टाइल css से, कंपोनेंट से। एक इससे क्या होता है कि आपका जो कोड होता है वो भी नीट एंड क्लीन रहता है। और और कोड ऑप्टिमाइज रहता है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे like, share and comment comment ज़रूर कीजिए। अगर आपको कहीं भी कोई भी कोई इशू लगता है या कोई फीडबैक है तो उसे कमेंट बॉक्स में ऐड कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस को आप इजीली देख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.